क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन से हमने करना है, इसका हमने फोर्थ प्रोपोर्शन फाइंड करना है। तो लेट कर लेंगे फोर्थ प्रोपोर्शन, ठीक है। लेट के जो फोर्थ प्रोपोर्शनल है हम लेट कर लेते हैं कि वो एक्स है। अब इसका तरीका ये होता है बच्चों कि तीन रकमें आमतौर पर हमें दी होती हैं, चौथी रकम जो हम लेट करते हैं ना वो हमने लास्ट पे लिखनी होती है। पहली दो के दरमियान दो रेशो के लिए और फिर चार प्रोपोर्शन के लिए और फिर आगे फिर दो रेशो के लिए। अब ये हम हल करना सीख चुके हैं। इसके लिए ये होता है कि product of extreme equal to product of एक एक्सट्रीम और मीन, ठीक है। तो ये फाइव और एक्स एक तरफ आ जाएगा और फिफ्टीन और टू दूसरी तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी कर लें, करना है तो, वरना ऐसे रहने दें, फाइव को इस तरफ लाएंगे तो वो डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो fifteen divided by two, five इधर आके डिवाइड हो गया इधर से, five three ज़ार फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू, तो ये आ गया हमारे पास सिक्स, ठीक है। इस तरह ये क्वेश्चन हमने हल कर लिया, ठीक है। इसमें हमने क्या निकालना था, फोर्थ प्रोपोर्शनल। फोर्थ प्रोपोर्शनल, हाँ, तो हमने लेट किया कि जो फोर्थ प्रोपोर्शनल है वो इक्वल टू एक्स है। तो उसके हल का तरीका क्या होता है कि हम उस लेट करते हैं और उस जो हमने लेट किया होता है उसको हमने बराबर के दूसरी तरफ रखना होता है, और इस तरह हमने इसका जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था वो हल कर लिया। सिक्सटीन में हमें ऐसे रकम दी गई है और हमें कहा गया है कि फाइंड एक्स, एक्स फाइंड कर दें, ठीक है। तो बच्चों दरमियान में इक्वल है, जब हम ये रेशो ख़त्म करते हैं ना तो ये रकम नीचे आ जाएगी ऐसे। इसी तरह इसका ख़त्म करेंगे, इसका एट इसके नीचे आ जाएगा। अब इसको हल करने का तरीका हमारे पास क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ठीक है।
यहाँ हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। एट को हम इस तरफ शिफ्ट कर देंगे और एक्स को इस तरफ शिफ्ट कर देंगे। अब हमें तो एक्स चाहिए ना, ट्वेंटी फोर तो नहीं चाहिए, तो ये इधर आके डिवाइड हो जाएगा। ट्वेंटी फोर इधर आके डिवाइड हो गया। तो nine multiply eight over twenty four, same table से काट सकते हैं। एट वन ज़ार एट, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री थ्री ज़ार नाइन, ऊपर थ्री रह गया और ये हमारा एक्स आ गया। ठीक है, तो परेशान नहीं होना, अगर आपको कटिंग नहीं आती आप कैलकुलेटर का यूज़ भी कर सकते हो। सिंपली जब ये रेशो ख़त्म होता है तो रकम नीचे आ जाती है। इसी तरह इधर से भी रेशो ख़त्म किया, रकम नीचे आ गई, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ये उधर चली गई, ये उधर, फिर हमें ये नहीं चाहिए, उधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, सेवनटीन में भी हमें फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालना है, तो लेट कर लेंगे, लेट फोर्थ प्रोपोर्शनल वो एक्स है, तो बिल्कुल उसी तरह ये, ठीक है, ट्वेंटी फोर, एट और eighteen, twenty four ratio eighteen proportional eight equal to x. ठीक है, तो अब उसी तरह product of extreme equal to product of means, और फिर क्या हम करेंगे, उनको बराबर रख लेंगे और इस तरह हमारा आंसर आ जाएगा। तो twenty four multiply x equal to eighteen multiply eight, twenty four इधर आके डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो एक्स बराबर eighteen multiply eight over twenty four, eight one ज़ार एट, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री सिक्स ज़ार एटीन, तो ये सिक्स हमारे पास इसका आंसर आ गया। ठीक है, उसके बाद है जी क्वेश्चन नंबर एटीन।
एटीन है, फोर्टीन, नाइनटीन, एक्स और थर्टी एट। बिल्कुल ये वाली इसके साथ, सेंटर वाली सेंटर के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। Fourteen multiply thirty eight equal to nineteen x. अब जो नाइनटीन है वो जब इस तरफ आता है तो डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो फोर्टीन नाइनटीन टू ज़ार थर्टी एट होता है, नाइनटीन टू ज़ार थर्टी एट कटिंग कर ली, और फिर फोर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी एट, ये आ गया हमारा एक्स का आंसर। आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मिलते जुलते क्वेश्चन है, कोई इतना खास चीज़ तो नहीं है परेशानी वाली, वैसे आप लोग खुद भी ट्राई कर सकते हो इनको। नाइनटीन है, fifteen ratio sixty, nine hundred ratio x. Ratio में ख़त्म करूँ तो फिफ्टीन ओवर सिक्सटी और ये नाइन हंड्रेड ओवर एक्स, जो बाद वाली होती है ना वो नीचे आ जाती है। अच्छा ये कटिंग हो रही है, फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर ज़ार सिक्सटी होता है, equal to nine hundred over x. अब मुझे तो एक्स चाहिए ना, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे, एक्स उस तरफ शिफ्ट हो जाएगा और फोर इधर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये थर्टी सिक्स हंड्रेड आंसर आ गया, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। मिलते जुलते भाई क्वेश्चन है, जस्ट प्रैक्टिस के लिए इतने क्वेश्चन दिए गए आपको। X ratio one by two proportion twelve into three, x को थ्री के साथ करेंगे और सेंटर वाली सेंटर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी। टू सिक्स आर ट्वेल्व होता है और फिर जो थ्री है वो इधर आके डिवाइड कर दें, थ्री टू ज़ार सिक्स होता है। तो ये इस तरह हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी हल कर लिया। ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन में कहा गया है find the fourth proportional of two five and eight. कोई मसला नहीं, लेट करेंगे, लेट के जो फोर्थ प्रोपोर्शनल है वो इक्वल टू एक्स है, तो two ratio five proportion eight ratio x. Side वाली साइड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे।
तो टू एक्स आ जाएगा और ये फाइव और एट दूसरी तरफ आ जाएगा। हमें टू नहीं चाहिए, उधर जाके डिवाइड कर देंगे। टू फोर ज़ार एट, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, X ratio four proportion nine ratio twelve, ठीक है। साइड वाली साइड के साथ मल्टीप्लाई होती है और सेंटर वाली सेंटर के साथ, तो साइडों से करेंगे तो ट्वेल्व एक्स आएगा और सेंटर में फोर मल्टीप्लाई नाइन आ जाएगा। ट्वेल्व इधर आके डिवाइड कर देंगे, सेम टेबल से कटिंग कर लेते हैं। फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ार, तो एक्स बराबर क्या आ गया हमारे पास थ्री, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, three ratio four proportion X ratio twelve, तो साइड वाली साइड के साथ मल्टीप्लाई, सेंटर वाली सेंटर के साथ, तो three multiply twelve equal to four multiply X. Three multiply four, हमें चूँकि एक्स निकालना है, फोर तो नहीं चाहिए, फोर इधर आके डिवाइड कर देंगे। फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व होता है, तो थ्री थ्री ज़ार नाइन, ठीक है। ये ठीक है, मिलते जुलते ही क्वेश्चन है। तो आगे ट्वेंटी थ्री वाला है, three ratio four proportion X ratio twelve, तो थ्री यानी साइड वाली साइड से और सेंटर वाली सेंटर से मल्टीप्लाई करनी होती है। Three multiply twelve equal to four X. अब हमें अच्छा ट्वेंटी थ्री तो कर लिए, twenty four, nine over X equal to thirty over twenty seventy, two seventy. X find करने के लिए कहा गया है, तो मैं एक दफ़ा दोबारा लिखता हूँ। क्यों दोबारा लिखा है? ज़ीरो ज़ीरो से कट गया, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, तो nine over X equal to one over nine. Cross multiply करेंगे, ये नाइन उधर जाके नाइन नाइन ज़ार एटी वन हो जाएगा और एक्स उस तरफ चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह ये कोई इतनी मुश्किल चीज़ तो नहीं है वैसे। तो आगे है जी twenty five, X ratio five ratio proportion seven two, side वाली साइड के साथ करेंगे तो टू एक्स और इनको करेंगे तो पाँच ज़रब सात आ जाएगा। इस टू को हम इधर आके डिवाइड कर देंगे, ये फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव आ जाएगा। ये कटिंग नहीं हो सकती इसलिए मैंने मल्टीप्लाई करके इसको लिख दिया है, ठीक है। तो ये था जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। अगर आप इसको डिवाइड करना चाहें तो डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। टू वन ज़ार टू, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, तो ये आ जाएगा seventeen one by two, seventeen one by two. तो ये था जी twenty number five. Twenty six, X ratio fifty proportion two ratio four. तो ये वाली इसके साथ तो फोर एक्स, सेंटर वाली सेंटर के साथ, फोर को इधर आके हम डिवाइड कर देंगे, two multiply fifty over four, two two ज़ार फोर, दो दो चार, दो पाँच दस, तो ये हमारे पास आ जाएगा ऊपर ट्वेंटी फाइव, बस इतना ही था, ठीक है। अगर आप ऑनलाइन हैं तो कमेंट में ज़रूर बताया करें आपको समझ आ रही है कि नहीं, और समझ आई है ऑनलाइन भी है तो लाइक कर दिया करें, ठीक है।